जय गौ माता की। दोस्तों, आज हम आए हैं धामनिया में। धामनिया में एक गाय के सिर में होर्न कैंसर है, जिसकी सूचना सरवानिया से सूरज भाई खटीक पार्षद महोदय हैं, उन्होंने हमें सूचना दी है कि धामनिया में एक गाय की स्थिति ज़्यादा गंभीर है। हमने उसे तत्परता से ली है और आज हम धामनिया पहुंच चुके हैं। गाय दोस्तों यही है जो आपके सामने है। हमारी टीम उसे पकड़ने की कोशिश कर रही है। हमारी टीम के सदस्य रूपलाल पाटीदार, राहुल प्रजापत, योगेंद्र सिंह जी राणावत, सुनील माली, मनीष कहार और हमारे साथ हमारे द्वारा लगाए गए जिनके द्वारा हम जिनको फ़ोन लगाए हैं वो है दो डॉक्टर साहब। एक हैं कृष्णपाल सिंह जी पीपलिया राव जी वाले, नंदलाल जी बैरागी जगेपुर वाले। दोनों डॉक्टरों की निगरानी में इसका जो भी ट्रीटमेंट होगा इसका किया जाएगा। हमारे द्वारा इस गाय को पकड़ ली गई है, बांध कर इसे लेटा दिए हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं इसके सिर में असंख्य कीड़े पड़ चुके हैं, जो हमें यहाँ पर पूछने पर पता चला है इसकी तीन महीने से ये हालत है। दोस्तों आप समझ सकते हो कि तीन महीने में इसको कितना दर्द हुआ होगा, इसकी जानकारी हमें अभी मिली है। दोस्तों आप भी ऐसा अगर कोई केस हमारे क्षेत्र के आसपास अगर होता है तो सूचना दें, हम पूरा प्रयास करेंगे उसका इलाज करने के लिए। जितनी हमसे सेवा बनेगी हम बिल्कुल सेवा देंगे। हम तो आपसे भी यही निवेदन करते हैं, आप भी हमसे जुड़े रहे और जुड़े। हमारा यूट्यूब चैनल है पटेलाल रेस्क्यू, इससे जुड़े, इस पर सारी जानकारी आपको दी जाएगी। दोस्तों अपना एक ग्रुप बनाना भी एक अति आवश्यक है और हम भी यही चाहते हैं हर गांव, चाहे वो धामनिया हो, लासुर हो या सरवानिया के आसपास जो भी गांव है, जो भी जुड़ना चाहते हैं, आप इस वीडियो को इतना शेयर करें कि इन बेजुबानों को आज जो इनकी इतनी हालत ख़राब हो जाती है, ये समय से सूचना मिले और इनका समय से इलाज हो सके। आज इसकी इतनी हालत ख़राब है कि हम खुद इसको देख नहीं पा रहे हैं और हम भी नहीं चाहते हैं कि ऐसे वीडियो यूट्यूब पर डालें, क्योंकि इसमें अभी डॉक्टर साहब आए हैं, वो इसका निरीक्षण भी कर रहे हैं। दोनों ने एक दूसरे से सलाह ली कि भाई इसका क्या करना चाहिए, तो उन्होंने लास्ट डिसीजन लिया है कि इसका ऑपरेशन करना पड़ेगा, क्योंकि सींग इतना ख़राब हो चुका था कि बिना ऑपरेशन का इसका कुछ हो ही नहीं सकता है। ऑपरेशन में भी उन्होंने ये चीज़ बताई थी कि इसके जीने के चांस बहुत कम है, हो सकता है कभी ये ऑपरेशन के दौरान भी इसकी मौत हो सकती है। फिर वहाँ पर गांव के भी कुछ सदस्य खड़े थे, उनसे भी पूछा गया कि इसका क्या करना चाहिए, तो उन्होंने भी यही बोला है कि डॉक्टर साहब जो होगा वो ऊपर वाले की मर्जी है, पर इसका ऑपरेशन करना अगर अनिवार्य है तो आप इसका ऑपरेशन करें। दोस्तों आप देख सकते हैं इसके अंदर कितने कीड़े हैं जो पूरी तरह से इसके सिर के अंदर पहुंच चुके हैं और इतनी सड़न हो चुकी है अंदर, जो हम खुद देखकर इसको घबरा रहे थे कि अब क्या होगा। ऊपर वाले से सबने यही दुआ मांगी है, या तो ये ठीक हो जाए या फिर भगवान इसे अपने साथ अपने चरणों में स्थान दे दें। दोस्तों हमारी टीम द्वारा हमेशा ऐसी ही मदद करने के लिए हमेशा खड़े रहते हैं। हर सदस्य और हर गांव से हमें सपोर्ट भी मिलता है। आज धामनिया आए हैं तो धामनिया से भी हमें अच्छा सपोर्ट मिला है। दोस्तों इसका ऑपरेशन का काम चल रहा है। आप डॉक्टर साहब के जो शर्ट पे ब्लड देख रहे हो, ये इसी गाय का ब्लड लगा हुआ है। हम खुद इन ब्लड को नहीं देख पा रहे हैं। आप इस वीडियो को पूरा देखें। हम आपको दिखाने का मतलब ये होता है कि इसको कितना दर्द होता है। आप देखोगे तो आपको पता चलेगा कि वास्तव में बेजुबानों को दर्द होता है। और हर आदमी को ये वीडियो शेयर करना, जिससे उनको भी लगे कि हमें भी आगे आकर इनकी मदद करना चाहिए। दोस्तों आप हमेशा हमसे जुड़े रहे और हमेशा हमारा सपोर्ट करें, जिससे हम भी ये कार्य पूरी तरीके से कर सकें। दोस्तों हमारे पास कोई कहाँ से डोनेशन नहीं आता है, हमें कोई पैसा नहीं देता है। ये जितना भी हम लगा सकते हैं पैसा, हम अपने यार दोस्त, हमारी टीम में जो भी सदस्य हैं वो हम इकट्ठा करके फिर पैसा लगाते हैं। हम किसी से अभी तक एक रुपया का डोनेशन नहीं मांगा है।
दोस्तों, आज हम ये बात कहना चाहते हैं, <clears throat> जो आदमी अगर इन बेजुबानों के लिए अगर डोनेशन देना चाहता है, वो चाहे पाँच रुपया हो या पाँच सौ रुपया, जो भी आए उसकी इच्छा है, वो देना चाहते हैं तो हमारा यूट्यूब के माध्यम से आप देखें, हमसे संपर्क करें। हम आपको अभी हमने रसीद गट्टा छपवाने का निर्णय लिया है। आप अगर कुछ डोनेशन देते हैं तो आपको बिल्कुल रसीद दी जाएगी। बिल्कुल आप हमारी मदद भी करें और आपको करना भी चाहिए, क्योंकि इन बेजुबानों को बचाने के लिए आगे कोई आना नहीं चाहता है। दोस्तों, आप हम सब मिलकर अगर आगे आएंगे तो हमारे जो ये संस्कृति है, ये आगे आने वाली पीढ़ी भी इन पर काम करती रहेगी। अगर अपनों ने ये काम अगर छोड़ दिया तो पीछे वाले भी ये धार्मिक कार्य नहीं करेंगे। दोस्तों, हमेशा हमसे जुड़े रहने की ही कोशिश करना। हमारे ये वीडियो है, इसको इतना शेयर करना, हर आदमी हर गांव ये वीडियो जाना चाहिए और उनको भी पता चलना चाहिए कि ऐसे लोग भी हैं जो बेजुबानों की जान बचाने के लिए तत्पर खड़े हैं। हो सके केवल वो अपने को फ़ोन लगा दे और अपन उसका उसका इलाज कर सकें। जो यहाँ पर डॉक्टर साहब है दोनों जो इलाज कर रहे हैं, वो भी हमसे कभी पाँच रुपया नहीं लेते हैं, वो भी हमारे साथ बिल्कुल निःशुल्क इलाज करने की कोशिश ही करते हैं। और जो भी दवाई यहाँ पर लगती है, हमारे पास कोई सरकारी आई हुई दवाई नहीं है। हम जो भी दवाई लगाते हैं, गोली लगाते हैं, वो हम मेडिकल से लाते हैं। उसका पैसा हमारे को मेडिकल वाले भी बहुत कम दाम में वो हमें गोलियां देते हैं। दोस्तों, इसमें हर आदमी सपोर्ट करने वाला ही मिलता है, बिना सपोर्ट वाला कोई मिलता नहीं है। बिना सपोर्ट वाला तो वही मिलेगा जो होटल के अंदर बात करता है। बाकी जो अगर हमारे सामने बात करता है, हमारे साथ रहता है, वो हमेशा सपोर्ट करता ही करता है। दोस्तों, हम भी यही चाहते हैं आप भी हमसे जुड़े और भी लोगों को जोड़े। हमारा जो चैनल है इस पर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं, शेयर भी करें और हमेशा के लिए जुड़े रहें। आप अपना, आप अगर हमसे जुड़ना चाहते हैं तो इस वीडियो के माध्यम से आप कमेंट में आपका नंबर, आपका नाम, आपका गांव हमें शेयर करें।
हम आपको हमारे ग्रुप में भी आपका नंबर ऐड करेंगे। और भी कोई हो जुड़ना चाहता है हो तो वो इस वीडियो के माध्यम से जुड़ सकता है। हमेशा जुड़े रहे। हमारी यही इच्छा है कि सरवानिया महाराज या अपने आसपास गौशालाएँ जो भी है बंद पड़ी है, इसे चालू करवाने की कोशिश करते हैं। चालू करने के लिए हमारा भी अपना एक संगठन इतना बड़ा चाहिए जिसमें 200-500 आदमी जुड़े हो। अगर संगठन अगर बड़ा हुआ, जिसमें अगर ज़्यादा संख्या में है, तो अपन चाहे वो कर सकते हैं। सरवानिया में एक गौशाला खोलने की हमारी भी इच्छा है। गौशाला के साथ साथ इन बेजुबानों को, जैसे कि जिसको भी जो बीमारी है या तकलीफ है, एक्सीडेंट हुआ है, इसके लिए पर्याप्त जो भी इसके इलाज के लिए गोली दवाई सरकारी आती है या नहीं मिलती है, वो गोली दवाई अपन प्राइवेट ला के लगा सके। ऐसी सुविधा इनको रखने की सुविधा ये अपने को आवश्यक करना ही है और आपको साथ में रहना ही है। दोस्तों, ऑपरेशन चल रहा है। हमने ये वीडियो काट छाट कर बनाया है। ऑपरेशन में काफ़ी टाइम लगा है, करीबन एक से डेढ़ घंटा ऑपरेशन में टाइम लगा है। दोनों डॉक्टरों ने बहुत ही अच्छे तरीके से हर बातें ध्यान में रखकर इसका ऑपरेशन किया जा रहा है। दोस्तों, इस बीमारी का नाम है होर्न कैंसर, जो बहुत कम स्थिति में ठीक होने की संभावना रहती है, बाकी नी के बरोबर है। और इसे अपने देसी भाषा में कमेडी कहते हैं। ये अगर छोटा रूप होता है तो इसका इलाज हो जाता है। इसका देसी इलाज भी है, वो भी अच्छा है, रामबाण इलाज है, पर वो अभी हमें सही साट उसका नॉलेज नहीं है, उसमें क्या क्या लगाना है, कैसे लगाना है। हम उसके लिए भी बिल्कुल जिनको पता है उनसे बात करने की कोशिश कर रहे हैं। हो सके हम अगले वीडियो में आपको वो भी जानकारी देंगे जो इन पशुओं के लिए भी उपयोगी है, जो अगर घर पे पालता है उनके लिए भी उपयोगी होगा। दोस्तों, आप भी देख सकते हैं कितनी मेहनत हमारे द्वारा, गांव वालों के द्वारा, डॉक्टरों द्वारा मेहनत कर कर इसका ऑपरेशन किया जा रहा है। आप केवल इस वीडियो को इतना शेयर करें ताकि इनके लिए हमें सूचना मिल सके। दोस्तों, हमारी इच्छा तो बहुत होती है कि हम कहीं दूर दूर जाए, लेकिन उसके लिए सबसे पहले पैसों की ज़रूरत होती है, क्योंकि इतना पैसा हमारे पास भी नहीं है जितना हम दूर दूर लगा सकें। हो सकता है आप जैसे भक्त दयालु अगर जुड़ते हैं, हम तो ये नहीं कहते हैं कि आप दस हज़ार दो, पाँच हज़ार दो, आपके हिसाब से अगर पचास रुपये भी देते हैं, बीस रुपये भी देते हैं, वो इन्हीं बेजुबानों के लिए हम लगाते हैं। बीस बीस रुपये करके भी काफ़ी डोनेशन हो सकता है। हर गांव से अगर कोई जुड़ता है, देता है। और हम ये भी बता दें कि इनका जो भी पैसा आता है उससे न तो हम जहाँ जाते हैं उसका डीजल भरवाते हैं, न हम उससे चाय पीते हैं। लोगों का सोचना ऐसा भी होगा कि ये कभी राजनीतिक करते होंगे। हम ये भी बता दें कि हमें न तो कभी सरपंच का चुनाव लड़ना है, न कभी मेंबर का चुनाव लड़ना है। हमें राजनीतिक में आना ही नहीं है। हमें तो केवल इन गौ माता की सेवा करना है। राजनीतिक चमकाना हमारा काम नहीं है। जो राजनीतिक चमकाते हैं वो ज़्यादा काम नहीं कर पाते हैं। दोस्तों, हम काफ़ी दूर तक जाने की हमारी इच्छा है, लेकिन हम आपके सहयोग से ही जा पाएंगे और आपका सपोर्ट होगा तभी ऐसा काम कर पाएंगे, नहीं तो हमारा काम एक सीमित ही रहेगा और सीमित ही हो जाएगा। दोस्तों, हम आपको ये भी बात बताना चाहते हैं कि यहाँ पर जो भी सदस्य नज़र आ रहे हैं सरवानिया से, हम केवल इतने ही सदस्य नहीं हैं, हमारी टीम काफ़ी बड़ी है। हर आदमी हमारे साथ आता है, हर आदमी हर जगह काम करता है, लेकिन कहीं ना कहीं वो भी अगर काम पे चले जाते हैं, कोई नौकरी करता है, कोई कुछ और काम करता है, किसी के घर पे काम होता है, पर जहाँ पर जितनी पर्याप्त ज़रूरत होती है उतने तो हम सदस्य मिल ही जाते हैं, पर बाकी हमारी टीम बड़ी है। दोस्तों देखिए आप कितनी अच्छी तरीके से इसका ट्रीटमेंट किया जा रहा है। इसके ब्लीडिंग काफ़ी ज़्यादा हो रही है, उसको रोकने के लिए पट्टी, इसकी दवाइयाँ क्या लगाई है ये तो डॉक्टर साहब ही बता पाते हैं, क्योंकि इनका नॉलेज हमें नहीं है। इसको इंजेक्शन कौन सा लगाया गया, क्या किया गया, ये तो डॉक्टर साहब ही बता पाएंगे। पर ये हमें पता है दोस्तों कि इन्होंने इलाज के दौरान, ऑपरेशन के दौरान किसी चीज़ की कमी नहीं रखी है। ये इन्होंने जो भी चीज़ चाहिए थी, जो दवाई चाहिए थी, वो पहले से ही मंगवा ली गई थी। उनको पता था कि ऑपरेशन करना ही पड़ेगा, तो उन्होंने पहले अपने पास रखी थी हर चीज़। अब इसको दर्द का इनका इंजेक्शन दिया जा रहा है।
इसका ऑपरेशन भी हो चुका है। दोस्तों, इस वीडियो को इतना शेयर करो कि इन बेजबानों के लिए पर्याप्त मात्रा में गोली दवाई हमें भी मिल सके। जो कोई डोनेशन करना चाहता है या देना चाहता है निशुल्क, जो अपना चाहे कोई गोली देना चाहे तो गोलियाँ दे सकता है, जो भी देना चाहे, पैसा देना चाहे तो पैसा दे सकता है, सहयोग करना चाहे वो सहयोग कर सकता है। यहाँ पर हमारे साथ जुड़ने के लिए कोई ज़ोर ज़बरदस्ती दबाव नहीं है कि आपको कुछ न कुछ देना ही पड़ेगा, चाहे आप कुछ भी मत दो, आपका केवल सहयोग हमारे लिए बहुत ही बड़ा है। इसके अलावा हमें कुछ भी नहीं चाहिए, केवल आप हमारे साथ खड़े रहो। दोस्तों, अगर इस वीडियो को अगर हम किसी को ऐसा लगता है कि ये तो खुद चमकना चाहते हैं, आज अगर इस वीडियो को अगर वीडियो के माध्यम से अगर किसी भी माध्यम से अगर हमें कोई पहचानता है कि ये इन गायों की गौ माता की सेवा करते हैं, जिनको पता था उन्होंने ही मैं हमें फ़ोन लगाया। अगर उनको पता नहीं होता तो हम आज धामनिया में नहीं पहुंच पाते। और क्या मालूम कितना समय और इसको इसी कंडीशन में, इसी तकलीफ़ से गुजरना पड़ता। हमने इतनी पट्टियाँ डॉक्टर साहब द्वारा लगाई गई, उसके बाद में भी पट्टी के अंदर से इतने कीड़े निकल रहे थे कि हम देख भी नहीं पा रहे थे। दोस्तों, मैंने या हमारी टीम या गांव वालों ने जो वहाँ पर इसके सिर में जितने कीड़े देखे थे, हमने आज तक हमारी लाइफ में कभी भी इतने कीड़े नहीं देखे हैं। अब आप सोच सकते हैं कि इस गौ माता को कितनी तकलीफ होती होगी। वहाँ पर गांव वालों ने यह भी बताया है कि ये गाय एक मिनट से ज़्यादा हमने कभी बैठी हुई देखी ही नहीं, बल्कि एक मिनट भी ये गाय बैठती नहीं है। ये केवल चलने का ही काम करती है, न तो सही से खा पाती है, न सही से पी पाती है। दोस्तों, इनके लिए हम हाथ जोड़कर आपसे निवेदन करते हैं कि आप भी आइए, हमसे जुड़िए, हमारे साथ रहिए और इनका सपोर्ट करें। दोस्तों, ऑपरेशन हो चुका है, अब लास्ट स्टेज चल रहा है, इसकी सफाई करेंगे, इसको इंजेक्शन लगाएंगे।
आगे पूरा वीडियो देखें, इसमें क्या होता है, गौ माता की जान बचती है या प्राण निकलते हैं। दोस्तों, डॉक्टर साहब ने पहले ही बता चुके थे कि या तो इस गाय का मरना या तो ऑपरेशन में ही ये गुजर जाएगी या फिर ऑपरेशन के दो घंटे, तीन घंटे के बाद। दोस्तों देखिए, इस गाय को अब खड़ी कर चुके हैं, वो पूरी तरह से स्वस्थ है अभी तक, वो खड़ी है, पर वो कितने टाइम जिंदा रहती है हम इसको देखेंगे एक घंटे दो घंटे तक। अगर दो घंटे से तीन घंटे निकाल देती है तो इसके बचने के चांस रहते हैं। पर दोस्तों, इसने आधे ऑपरेशन के आधे घंटे बाद इसने अपने प्राण छोड़ दिए। जय गौ माता। हमेशा आप हमारा सपोर्ट करें, हमारे साथ रहे इन बेजुबानों को बचाने के लिए। जय जय गौ माता।